भूतों का कोई वास्तविक आकार नहीं होता वह किसी भी शरीर में जाकर उसी के अनुरूप बदल जाते हैं इसी से प्रेरित होकर यह घोस्ट की कहानी लिखी गई है भूतिया कहानी पढ़ने में रोमांचक होती है और ऐसी ही रोमांचक कहानी है भूतिया चिडिया घर शहरों में लोगों की आबादी लगातार बढ़ती जा रही है इसके लिए रिहायशी इलाके भी बढ़ते जा रहे हैं और रिहायशी कॉलोनियों को बनाने के लिए जंगल कट रहे हैं लेकिन जंगल में रहने वाले जीव जन्तु रिहायशी विकास से सबसे ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं। ऐसे ही सरकारी आदेश के अनुसार एक जंगल काटा जा रहा था। उस जंगल में बहुत से जंगली जानवर थे जिनको सनरक्षित करने के लिए एक चिडिया घर बनाने पर विचार चल रहा था। ठीक तभी प्रशासनिक निर्णय से एक बहुत पुराने खंडहर को चिडिया घर में बदल दिया जाता है और कटे हुए जंगलों से जितने भी जानवर पकड़े गए हैं उन्हें इसी चिडिया घर में लाकर रख दिया जाता है। लेकिन सभी इस बात से अंजान थे कि यह खंडार कोई साधारन भवन नहीं है बलकि भूतों का एक रहस्यमई ठिकाना है। मामला जानवरों से जुड़ा था इसलिए पशु चिकितसक को चिडिया घर बुलाया जाता है। लेकिन पशु चिकितसक को भी कुछ खास जानकारी नहीं मिलती। सभी जानवरों के खून की जाँच करने के बाद भी उनके शरीर में किसी तरह का कोई इंफेक्शन नहीं पाया जाता। दरासल जानवरों के अंदर भूत होना कलपना से परे था। इसलिए पशु चिकितसक अपने विज्ञान के माध्यम से इलाज करने का प्रयास कर रहे थे। बहुत जल्द चिडिया घर दर्शकों के लिए खोला जाना था। लेकिन जानवरों का ऐसा हाल देखकर आम जनता के लिए चिडिया घर खोलने के फैसले पर रोक लगा दी जाती है। शासन की मुश्किलें बढ़ती जा रही थी और जानवरों की हालत बद से बदतर होती जा रही थी। उन्हें एहसास होने लगा था की जानवरों के जंगल को काट कर शायद हमने बहुत बड़ी गलती की है। चिडिया घर के अंदर भालू, हाथी, शेर, साप और कई तरह के पक्षी रह रहे थे। एक रात सभी जानवर भूतिया प्रभाव से उग्र हो जाते हैं और खंडहर की दीवारों को धक्का मार मार के गिरा देते हैं। दीवार गिरते ही सभी जानवर रिहायशी क्षेत्रों की तरफ दौड पड़ते हैं। भूतिया चड़िया घर खाली हो चुका था और सडकों में जानवर मौत का तांडव मचा रहे थे। रास्ते से निकलने वाली गाड़ियों को हाथ ही अपने हमले से क्षति ग्रस्त कर रहे थे। और शेर, चीते इंसानों को कई टुकडों में काट रहे थे। शेहर की सडकों पर खून की नदियां बहने लगी और प्रशासन हाथ में हाथ धरे बैठा था। किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि इतने सारे जानवरों को कैसे काबू में किया जाएं। आप्टर की मदद से ट्रैक किया जाने लगता है। शहर के चारों तरफ मौत मंडरा रही थी। जानवर अब कॉलोनियों में घुसकर लोगों के घर तोड़ने लगे। जानवरों की दहशत से कोई पहाड में भाग रहा था तो, कोई पेड में चड़ रहा था। सब कहीं न कह अपनी जान बचाने में लगे हुए थे। सारे शहर में आर्मी तैनाद कर दी जाती है और आर्मी टैंक रोड पर जानवरों को ढूंड ढूंड कर मार रहे होते हैं। लेकिन जानवरों के अंदर भूत सवार थे। इसलिए वह बेखौफ होकर आर्मी के टैंकों की धज्ज हेलिकॉप्टर पर एक विशाल कायवाज छपट्टा मार देता है जिससे हेलिकॉप्टर का संतुलन बिगड़ जाता है और हेलिकॉप्टर घने जंगल में जा गिरता है जिससे जंगल में एक जोरदार धमाका होता है और हेलिकॉप्टर के अंदर उपस्थित सभी लोगों की जान चली जाती है भूतिया जानवरों ने आतंक मचा दिया था लेकिन इसके लिए जिम्मेदार हम लोग थे जिन्हों ने उनके जंगलों को अपने फाइदे के लिए कटने दिया और जंगली जानवरों को इस वज़ा से ऐसा बरताव कर रहे हैं सभी परीक्षणों की रिपोर्ट आने के बाद वैज्यानिकों को पता चलता है कि जानवरों के मानसिक हार्मोनल परिवर्तन हुए हैं और यह बदलाव कुछ समय पहले ही हुए हैं लेकिन ऐसा क्यों हुआ और जानवर ऐसा किस वज़ा घर पहुंच जाते हैं और सारे खंडहर के कोने कोने की फ्रिक्वेंसी की जाच करते हैं तब उन्हें अपने डिवाइस पर आत्माओं के होने के संकेत दिखाई देते हैं वैज्यानिकों को पता चल जाता है कि सभी जानवरों के शरीर को भूत प्रेतों ने कबज़ा कर लि हमें जानवरों के अंदर से भूत निकालना होगा ताकि जानवरों को संरक्षित जा सके और शहर को श्मशान बनने से रोका जा सके जानवरों को पकड़ने के लिए स्पेशल कमांडों की एक टीम बनाई जाती है जिने कुछ खास हत्यार दिये जाते हैं कमांडों एक-एक क करके सभी जानवरों को बुलिट गन इंजेक्शन की मदद से कहबू में कर लेते हैं, लेकिन मजबूरी में कुछ जानवरों को गंडर सीमारे नपको उसे किये, ना पड़ता है। जानवरों को रिसर्च सेंटर लाया जाता है और उनके मानसिक बरताव को ठीक करने के लिए उनका नियूरो हार्मोन ट्रांस्प्लांट किया जाता है। कई दिनों के इलाज के बाद सभी जानवरों की हालाट ठीक होने लगती है, लेकिन उस भूतिया चड़िया घर को हमेशा हमेशा के लिए द्वस्त कर दिया जाता है।